अस्सलाम डियर स्टूडेंट, आज का हमारा वीडियो लेक्चर है रिफ्लेक्टिव राइटिंग, जो कि teaching learning principle fifth semester का यूनिट नंबर फर्स्ट है। तो आज की वीडियो लेक्चर में हम ये एक्सप्लेन करेंगे कि रिफ्लेक्टिव राइटिंग क्या होती है, किस तरह हम किसी भी चीज़ का रिफ्लेक्शन लिख सकते हैं और एट the end हम क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में भी थोड़ा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि रिफ्लेक्टिव राइटिंग क्या होती है, कि जब कोई भी प्रोसीजर हम देख लेते हैं, कोई भी फिनोमेना हो जाता है, किसी के साथ हमारे इंटरेक्शन हो जाती है, हमारे पास फर्स्ट डे ऑफ स्कूल कैसा है, कहाँ पे हम विजिट कर लेते हैं, कोई भी चीज़ जो उसको गुजरने के बाद जब हम उसके बारे में अपनी राय लिखते हैं कि उसमें क्या हुआ, उसमें कौन कौन से पर्सन्स इन्वॉल्व थे, क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व थी, उसके हमारे पास किस तरह हम इंटरेक्शन कर सकते कर सकते हैं, उसमें किस तरह हम बेहतरी लेकर आ सकते हैं, तो वो चीज़ की जब आप रिफ्लेक्शन लिखते हैं तो इसको कहते हैं रिफ्लेक्टिव राइटिंग। और ये आप इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि इसके फिर आपके पास असाइनमेंट भी होते हैं अक्सर कि कम्युनिटी विजिट हम कर लेते हैं, फिर हमसे टीचर कहते हैं कि आप रिफ्लेक्शन लिख ले, रिफ्लेक्टिव राइटिंग लिख ले। तो रिफ्लेक्टिव राइटिंग में फिर हम ये करते हैं कि कम्युनिटी विजिट में हम कहाँ पर गए, वहाँ पे क्या क्या हो रहा था, किस तरह प्रोसीजर हो रहे थे, और एट the end फिर हम अपनी राय भी उसमें इंटर कर लेते हैं कि मेरे ख्याल में अगर ये प्रोसीजर इस तरह होता तो अच्छा होता। तो ये फिर हमारे पास आ जाते हैं रिफ्लेक्टिव राइटिंग में। इसके साथ इस यूनिट के जो एमसीक्यूज आपके एग्जाम में आ सकते हैं तो उसको भी हम मेंशन करेंगे। ये आज के लेक्चर के हमारे पास ऑब्जेक्टिव्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स है जिसको एक एक करके हमने अच्छी तरह तरीके के साथ आज एक्सप्लेन करना है। अब हम स्टार्ट कर लेते हैं reflective writing. Reflective writing is a practice in which the writer describe a real or imaginal scene, event or interaction. कि रिफ्लेक्टिव राइटिंग हमारे पास एक प्रैक्टिस है, एक राइटिंग फॉर्म है जिसमें क्या करता है, जिसमें राइटर जो है वो डिस्क्राइब करता है, एक्सप्लेन करता है एक रियल या इमेजिनल सीन या कोई इवेंट, जिस तरह हमारे पास पार्टी वगैरह हो गई या कोई इंटरेक्शन वगैरह, किसी के साथ आप मिले किसी मीटिंग वगैरह, तो इसके बारे में जब आप रिफ्लेक्शन लिखते हैं तो इसको कहते हैं रिफ्लेक्टिव राइटिंग। इसमें क्या होता है, describe, express feelings about your reaction of personal experience. और ये रिफ्लेक्टिव राइटिंग हम पर्सनल एक्सपीरियंस बेस पे देखते हैं, मतलब एक इवेंट आप देखेंगे तब आप उसके बारे में रिफ्लेक्शन लिख सकते हैं। तो रिफ्लेक्टिव राइटिंग में हम क्या करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं किसी इवेंट को, एक्सप्रेस, हम अपने फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं, हम अपनी फीलिंग उसमें बयान करते हैं कि उसमें मैंने क्या देखा, कौन कौन सी चीज़ें मैंने देखी, उसमें जो है बेहतरी किस तरह आ सकती थी। Tell the reader how you felt before, during and afterward. और रिफ्लेक्शन में आप क्या लिखते हैं कि इवेंट से पहले आप किस तरह जो है आपकी फीलिंग्स क्या थी, इसके बाद ड्यूरिंग वो प्रोसीजर हो रहा था, वो इवेंट के दौरान या कोई इंटरेक्शन के दौरान आपकी क्या फीलिंग थी, और आफ्टरवर्ड इसके बाद आप क्या सोच रहे हैं कि उसमें क्या हुआ और क्या होना चाहिए था। तो किसी भी इवेंट से पहले, उसके दौरान और आफ्टर की चीज़ों के बारे में जब आप रिफ्लेक्शन लिखते हैं तो ये फिर हमारे पास आ जाते हैं रिफ्लेक्टिव राइटिंग में। Reflection usually comes at the end, should look back on your experience and reflect on it. क्या है कि रिफ्लेक्शन हमेशा आप एट द एंड लिखते हैं कि जो प्रोसीजर, जो भी इवेंट आप देख लेते उसमें आप चीज़ें ऑब्जर्व कर लेते तो उसके बाद आप क्या करते हैं, आ जाते हैं और फिर उसके बाद आप वहाँ पे आपने जो भी चीज़ें ली, देखी, जो चीज़ जो वहाँ पे हुआ, जो आके हम आगे हम एक्सप्लेन करेंगे कि रिफ्लेक्शन हम किस तरह लिखेंगे, तो वो एट द एंड आप लिखते हैं और इसके बाद फिर आप अपना एक्सपीरियंस उसमें लिख देते हैं कि मैं ये चीज़ अगर इस तरह होती तो अच्छा होता, अपनी राय जो है वो एट द एंड आप लिख लेते हैं। और ये रिफ्लेक्शन जो है ये अक्सर एज ए असाइनमेंट के तौर पे आपको दिया जाता है कि आप आज कम्युनिटी विजिट किया, आज आपने हॉस्पिटल विजिट किया, अब इसका रिफ्लेक्शन आप लिख लो। Feelings and reaction will be there in reflection and understood understand why you behaved the way you did. सही है कि रिफ्लेक्शन में आप अपनी फीलिंग्स लिखेंगे, आपके जो रिएक्शन होंगे आपके इवेंट के दौरान या इवेंट के बाद जो आपके रिएक्शंस होंगे, जो आपकी फीलिंग्स होंगे वो आप लिखेंगे। लेकिन जो चीज़ आप लिखेंगे उसका एक रीज़न भी होगा कि आप ये ऐसा क्यों बिहेव कर रहे हैं, वो चीज़ इस तरह क्यों हो रही थी। तो हर चीज़ का आपने फिर रीज़न लिखना है कि वहाँ पे क्या हो रहा था और जो आपका रिएक्शन क्या है, आपकी फीलिंग क्या है उस चीज़ के बारे में। Experience which leads to decision, experience वो जो एट द एंड उस पर आप डिसीजन ले सके। इसमें तमाम वो चीज़ें जो सीरियस होंगी, जो स्पेसिफिक होंगी, जो पर्पसफुल होंगी, वो चीज़ें आपने नोट करनी है। Looking at experience from another point of view, ये अनदर पॉइंट ऑफ व्यू का मतलब ये है कि एक चीज़ आपके सामने हो रही थी, मतलब मैं हॉस्पिटल जाता हूँ, वहाँ पे कोई प्रैक्टिस होता है वो तो मैं लिखता हूँ, लेकिन इसको पर आप अनदर पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि ये अगर हमारे पास इससे अच्छा हो तो किस तरह होगा, इसमें अगर हम इम्प्रूवमेंट लाना चाहें तो वो किस तरह होगा। तो आप एक्सपीरियंस को अनदर पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, जो आपने देख लिया वही फिर उसको आप देखें कि इसमें हम किस तरह इंटरवेंशन कर सकते हैं, इसमें हम किस तरह इंप्रूवमेंट लेकर आ सकते हैं। Critical analysis and evaluation of knowledge and skill, और इसके बाद हमारे पास एनालिसिस, फिर एनालिसिस में क्रिटिकल। क्रिटिकल एनालिसिस इसे कहते हैं कि जब हमें कोई बात या किसी चीज़ का हमें कहा जाए कि इस चीज़ की आप क्रिटिकल एनालिसिस करें, तो उसका मतलब ये होता है कि उसको डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करके हर पार्ट्स को अच्छे तरीके के साथ समझना, उस पर सोच करना, उस पर अच्छे तरीके के साथ अंडरस्टैंड करना, इसको कहते हैं एनालिसिस। इसके बाद फिर एवाल्यूएशन। एवाल्यूएशन किसे कहते हैं कि हमारे पास कितनी चीज़ें अचीव हुई, कितनी अचीव नहीं हुई, क्या कौन सी चीज़ अच्छी हो रही थी, कौन सी अच्छी नहीं हो रही थी। तो हमारे पास रिफ्लेक्टिव राइटिंग में क्या होती है, एनालिसिस भी होते हैं और एवाल्यूएशन भी होते हैं नॉलेज एंड स्किल्स का, कि नॉलेज कितनी है, स्किल्स कितनी डेवलप है। अगर कोई प्रोसीजर कर रहा है किसी आईवी लाइन का या किसी और का, तो उसमें आपकी उस प्रोसीजर के बारे में आपकी नॉलेज कितनी है, उसमें आपके कितने स्किल्सफुल है। तो इन तमाम चीज़ों को क्या करते हैं हम एक रिफ्लेक्टिव राइटिंग में लिखते हैं कि वो प्रोसीजर हो रहा था तो वो जो प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे थे, वो जो इवेंट था, वहाँ पे जो लोग था, उनकी नॉलेज लेवल स्किल्स कितनी थी। और ये रिफ्लेक्टिव राइटिंग आपकी नॉलेज और स्किल को भी शो करता है। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ रिफ्लेक्टिव एक्सप्रेशंस है, कुछ एग्जांपल्स है कि आपकी एक इवेंट के बारे में रिफ्लेक्टिव एक्सप्रेशंस किस तरह होते हैं। तो पहला हमारे पास है but now as I look back, कि जब कोई काम हमारे पास होता है तो उसके बाद आप कहते हैं कि अब अगर मैं पिछली बात पे सोचूं, अब अगर मैं पिछली इवेंट की बात करूं, तो ये क्या ये आप उसकी रिफ्लेक्शन बयान कर रहे हैं। क्यों? या तो आप उसकी कोई चीज़ बयान करेंगे या उसमें आपने कोई इंटरवेंशन की होगी। इसके बाद रिमेम्बरिंग मेक्स मी फील, अभी रिमेम्बरिंग की बात आती है तो ये क्या है, ये आपको प्रीवियस इवेंट पे ले जाता है। दिस रिमाइंड मी, ये चीज़ मुझे, तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एग्जांपल्स है उन फ्रेजेस का जो रिफ्लेक्टिव एक्सप्रेशन शो करते हैं किसी चीज़ के बारे में आपकी राय, किसी चीज़ के बारे में आपकी एक्सप्रेशन उसको शो करते हैं। अब आ जाते हैं पर्सनल राइटिंग। तो पर्सनल राइटिंग क्या है, जिस तरह मैंने आपको कहा कि रिफ्लेक्शन आप तब लिखेंगे कि जब आप जिस चीज़ के बारे में आप रिफ्लेक्शन लिख रहे हैं वहां आप खुद मौजूद हो, लिहाजा रिफ्लेक्टिव राइटिंग हमारे पास पर्सनल राइटिंग है। Will probably be a memory of something that has happened to you, will include thoughts and feeling written in first person. ये फर्स्ट पर्सन में लिखना होगा कि मैंने ये देखा, हमने ये देखा, वहाँ पे ये ये चीज़ हो रही थी। तो रिफ्लेक्टिव राइटिंग हमारे पास पर्सनल राइटिंग है, इसमें आप वो तमाम चीज़ें लिखेंगी जो आपने खुद देखनी देखी होगी, जो आपने खुद वहाँ पे फील किया होगा, जो आपने खुद वहाँ पे अंडरस्टैंड किया होगा। एक्टिविटी, अब एक्टिविटी ये क्लास एक्टिविटी है, इसको आप जो है रिफ्लेक्टिव राइटिंग आप खुद लिखेंगे किस तरह के। Choose one topic, choose an event from your life that you feel fits the personal or reflective criteria and write an essay on it. आप कोई भी इवेंट इस तरह चूज करें और वो इस तरह हो कि उस पर रिफ्लेक्टिव राइटिंग आप लिख सके, रिफ्लेक्टिव क्राइटेरिया वो क्या करे उसको ओबे करे। किस तरह कि आप रिफ्लेक्टिव राइटिंग इस तरह भी लिख सकते हैं कि आपका first day in your college या first day in your university, तो उस पर आप लिख सकते हैं कि मैं आया, मेरे जहन में ये चीज़ें थी, वहाँ पे ये चीज़ हो रही थी, मैं समझता हूँ इसमें ये चीज़ होनी चाहिए उसके बारे में। फिर आप किस तरह लिखेंगे, स्टेज वन, सबसे पहले आप mind map, brainstorm, list idea के जब भी आप कोई राइटिंग करते हैं सबसे पहले आपके जहन में एक खाका होना चाहिए कि ये चीज़ मैंने इस तरह लिखनी, इसमें इतने हेडिंग्स होंगी, ये ये चीज़ें होंगी। सबसे पहले आप हेडिंग वो माइंड मैप बनाएंगे, जहन में खाका बनाएंगे। स्टेज टू क्या होगा, number ideas to organise paragraph.
जो चीज़ें आपने लिखनी है, जो आइडियाज़, जो ख्यालात आपके जहन में है उस राइटिंग के बारे में, रिफ्लेक्टिव रिफ्लेक्शन लिखने के बारे में, उसको आप ऑर्गेनाइज करेंगे कि मेरी रिफ्लेक्शन में इतने हेडिंग होंगी, मैं इन इन बातों पे जो है रिफ्लेक्शन लिखूंगा। और इसके बाद फिर क्या करें, आप रिफ्लेक्शन लिखना शुरू कर ले। तो ये हमारे पास क्लास एक्टिविटी है, सही है। इस तरह आप जो है क्या लिखेंगे, रिफ्लेक्शन। अब इंतहाई इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर एग्जाम्स में आता है कि Gibbs model of reflective writing या Gibbs reflective cycle, ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है। इसमें ये स्टेप बाय स्टेप आपने क्या करना है, रिफ्लेक्शन लिखनी है। और ये एग्जाम में भी इस तरह आता है कि सेकंड स्टेप्स कौन सा है, थर्ड स्टेप कौन सा कौन सा है, इस तरह हमारे पास आता है। तो इसको आप समझ लें। फर्स्ट कहते हैं डिस्क्रिप्शन, कि आप डिस्क्राइब करेंगे वहां पे क्या हुआ, आपने क्या देखा, सही है, किसी भी इवेंट का, किसी भी प्रोसीजर का जिसका आप रिफ्लेक्शन लिख रहे हैं। इसके बाद आ जाते हैं आपका फीलिंग्स का हेडिंग, कि आप आपकी क्या फीलिंग थी, आप क्या सोच रहे थे उस इवेंट के बारे में, उस प्रोसीजर के बारे में। उसके बाद फीलिंग्स के, के बाद हमारे पास क्या आ जाते हैं, इवैल्यूएशन आ जाती आपकी, what was good and bad about the experience, के एक्सपीरियंस हमारे पास उसके बारे में आपका क्या ख्याल है कि वहां पे क्या चीज सही हो रही थी, क्या गलत हो रही थी, जिस चीज के बारे में आपकी नॉलेज है तो उसके मुताबिक क्या चीज सही हो रही थी, क्या गलत हो रही थी, वहां पे कितनी अचीवमेंट हो रही थी, कितनी अचीवमेंट नहीं हो रही थी। एवाल्यूएशन कहते भी इसलिए कि आप चीज देख ले कि वहां पे जो रिक्वायर्ड रिजल्ट है वो अचीव होता है या नहीं होता। इसके बाद आप क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे, what sense can you make of the situation, के जो सिचुएशन वहां पे आपने देखा उसमें क्या सही हो रहा था, क्या गलत हो रहा था, वो भी आपने देखा। अब इसकी एनालिसिस आप किस तरह किस तरह आप उस सिचुएशंस का सेंस बनाएंगे अपने जहन में, किस तरह आप उसके एनालिसिस करेंगे, उसको ब्रीफली अंडरस्टैंड करेंगे एक एक चीज को। इसके बाद फिर हमारे पास आ जाते हैं conclusion, what else could you have done. Conclusion में क्या है कि आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, मतलब वहां पे जो चीज आपने देखी आया उसमें अगर कोई मसला था तो आप उस मसले को हल करने के लिए क्या कर सकते हैं, आपकी क्या राय होगी। और एट the end फिर आपका आ जाता है एक्शन प्लान। एक्शन प्लान क्या है, if it arose again what will you do, कि रिफ्लेक्शन में अगर आपने देखी वहां पे कुछ इशू है, वहां पे कुछ प्रॉब्लम है, वहां पे कोई मसाइल आ रहे हैं, तो उसके लिए फिर आप एक्शन प्लान बनाएंगे कि अगर ये चीज़ नेक्स्ट टाइम होती है तो इसको मैं किस तरह इसमें मॉडिफिकेशन ला सकता हूँ, इसको मैं किस तरह बेहतर बना सकता हूँ। तो इन तरीकों से ये तमाम हेडिंग आपके हर रिफ्लेक्टिव राइटिंग में इंक्लूड होंगे।
लिहाजा अगर आपका टीएलपी के सब्जेक्ट में अगर आपसे वो रिफ्लेक्शन मांगते हैं या रिफ्लेक्टिव राइटिंग आपके से वो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग में मांगते हैं तो आपके रिफ्लेक्टिव राइटिंग में क्या होगी, ये तमाम हेडिंग उसमें इंक्लूड होंगी। ये गिब्स साइकिल, ये हमारे पास गिफ Gibbs reflective cycle है, सही है। इसमें हमारे पास सिक्स स्टेप्स है। अब हमारे पास एक और उसका हमारे पास राइटर जो है उसका एक अपना एक फ्रेमवर्क है जिसे बोर्टन डेवलपमेंट फ्रेमवर्क कहते हैं। 1970 में उन्होंने लिखा और ये आप एमसीक्यूज के लिए याद रख लें कि आपको आ सकता है कि हमारे पास सेकंड स्टेप्स क्या है Gibbs reflective cycle का। सेकंड स्टेप क्या है हमारे पास बोर्टन डेवलपमेंट का, तो इसमें आपकी डिफरेंस का पता होना चाहिए। इसमें सबसे पहले लिखते हैं what happened, क्या हुआ, जिसमें आप एक्सपीरियंस और उस सिचुएशन को डिस्क्राइब करते हैं डिटेल के साथ। वहाँ पे आपकी जो एक्सपीरियंस थी और वहाँ पे जो हो रहा था उसको आप एक्सप्लेन करेंगे। इसके बाद क्या होगा, so what, understand this, could I have done differently. इसके बाद एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन करेंगे कि वहाँ पे जो सिचुएशन था उसको आप अंडरस्टैंड करेंगे और क्या करेंगे कि क्या मैं इसको डिफरेंटली कर सकता हूँ, क्या इसमें कुछ इंटरप्रिटेशन हो सकती है, इसके बारे में आप सोचेंगे। और थर्ड क्या है कि now what I need to do to make things better it will. अब इसमें क्या है, इसमें आता है आपका एक्शन प्लान कि इसमें आप एक्शन करेंगे कि एक यहाँ पे तो आपने सोच लिया कि इसमें क्या अच्छा मैं कर सकता हूँ, इसमें क्या इंटरवेंशन मैं ला सकता हूँ, इंटरप्रिटेशन क्या कर सकता हूँ। इंटरप्रिटेशन इंटरप्रिटेशन कहते हैं चेंजेस को, सही है। तो थर्ड स्टेप में क्या है, इसमें आप अल्टरनेटिव फैक्टर्स इसमें ढूंढ लेते हैं, अल्टरनेटिव केसेस इसमें ढूंढ लेते हैं, अल्टरनेटिव कंडीशंस आप इसमें ढूंढ लेते हैं जिसका आप सोचते हैं कि हाँ इसको मैं, इस सिचुएशन को मैं बेहतर बना सकता हूँ या नेक्स्ट टाइम इसको हम अच्छे तरीके के साथ किस तरह जो है वो मैनेज करेंगे। तो ये आपके पास रिफ्लेक्शन में ये चीज़ें होंगी और ये बोर्टन्स डेवलपमेंट फ्रेमवर्क के मुताबिक है। थर्ड हमारे पास है Jones model. Jones model reflection के बारे में पहला होगा describe experience, what affected me, significance to me, कि आप एक्सपीरियंस को, आप सिचुएशन को डिस्क्राइब करेंगे कि इसमें मेरे लिए क्या है, इसमें मेरे फ़ायदे क्या क्या है, इसमें मैंने कौन कौन सी चीज़ें नोट करनी है, कौन कौन सी चीज़ें मैंने अंडरस्टैंड करनी है। इसके बाद फिर आप रिफ्लेक्शन लिखते हैं, actions, consequences to me and others and feeling. आपके वहाँ पे आप जो एक्शंस देखते हैं वहाँ पे उस एक्शंस के आपके लिए जो क्या क्या कंसिक्वेंसेस हैं, उसके आपके लिए क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या क्या नुकसानात हैं। इसके बाद आपके जो फीलिंग्स हैं, आप वहाँ पे जो चीज़ देख रहे हैं उसके बाद आपकी जो थिंकिंग है, फीलिंग्स है, वो आप पे रिफ्लेक्शन में लिखते हैं। इसके बाद इन्फ्लुएंस।
इन्फ्लुएंसेस क्या है कि internal and external on decision making, कि वो कौन कौन से फैक्टर्स है, चाहे वो इंटरनल फैक्टर हो या एक्सटर्नल फैक्टर हो, जो डिसीजन मेकिंग को इफेक्ट कर सकते हैं। वो जो वहाँ पे आप कोई चीज़ की डिसीजन लेना, कोई चीज़ को परफॉर्म करना, उसको कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, उसके बाद फिर आप ये मेंशन करेंगे। How to deal with this better, choices and consequences, कि कोई सिचुएशन हो रहा है या कोई वहाँ पे हमारे पास क्या है कि जिस तरह मैंने आपको यहाँ पे बताया कि चीज़ें एक्सटर्नल या इंटरनल फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करते हैं, तो उसको क्या करेंगे, उसको आप किस तरह अच्छे तरीके के साथ डील कर सकते हैं, आप कौन कौन सी चीज़ें चॉइस करेंगे, कौन कौन सी चीज़ें आप सेलेक्ट करेंगे और उनके फिर कंसिक्वेंसेस क्या होंगे, उनके रिजल्ट्स क्या होंगे, उनका नतीजा क्या होगा। और इसके बाद learning, feeling, future work, change way of knowing, evidence, ethics, own development, interpretation of experience for professional role etcetera. इसके बाद लर्निंग आ जाता है कि जब आप एक सिचुएशन के बारे में रिफ्लेक्शन लिख लेते हैं, एक सिचुएशन आपने देख लिया, उसमें कोई प्रॉब्लम्स थी, उसमें इंटरवेंशन हुए, उसमें इंटरप्रिटेशन हुए, उसके बाद आ जाता है लर्निंग कि आपने उस चीज़ से क्या सीखा, उस प्रोसीजर से आपने क्या सीखा, उसके लिए आपने क्या CriticalThinkingByFarmanKMU की, वहाँ पे आप जो डिसीजन मेकिंग, इन तमाम चीज़ों से एट द एंड फिर आप आ जाती आपकी लर्निंग, क्योंकि रिफ्लेक्टिव राइटिंग ही होती है हमारे पास लर्निंग के लिए, ताकि आप एक चीज़ को अच्छे तरीके के साथ समझ सके, उसके बारे में अच्छे तरीके के साथ आप जान सके। अब हमारे पास यहाँ पे आ जाता O R I D, O R I D model हमारे पास आ जाता है, जिसमें ओ किसके लिए है, ओ है objectives. Objectives discuss your concrete experience, what did you do, observe, read and hear, who was involve, what was said. आपके ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए। ऑब्जेक्टिव्स क्या है, वो चीज जिसको आपने एक्सप्लेन करना होता है। जिस तरह हमारे पास हर सब्जेक्ट के, हर यूनिट के अपने ऑब्जेक्टिव्स होते हैं कि आप वहां पे आपने आप क्या करेंगे, क्या चीज़ आप ऑब्जर्व की है, क्या चीज़ आपने रीड की है, क्या चीज़ आपने क्या चीज़ आपने सुनी, क्या चीज़ आप एक्सप्लेन करेंगे, कौन सी चीज़ पे आपने बात करनी है, कौन कौन सी चीज़ें इन्वॉल्व थी, आपने किस किस को उसमें शामिल करना है, ये तमाम आपके आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स में। इसके बाद हमारे पास जो सेकंड है आर, आर कहते हैं reflective. Discuss your feeling experience, how did it feel, what did what does it remind you of. इसके बाद आ जाते हैं आपकी रिफ्लेक्शन। ऑब्जेक्टिव्स में आपने जो जो चीज़ें इन्वॉल्व करनी है, जो जो चीज़ें आपने देखनी है, जिसके बारे में आपने सुना है, जिसको आपने देखा है, जिसके बारे में आपने बोला है। इसके बाद आ जाते हैं रिफ्लेक्टिव, और उन चीज़ों के बारे में आपका एक्सपीरियंस, आपकी फीलिंग्स, वो हमारे पास आ जाती है रिफ्लेक्शन में।
थर्ड क्या, थर्ड हमारे पास आई से आता है इंटरप्रेटिव। इंटरप्रेटिव इंटरप्रेटिव क्या कहते हैं? Discuss your cognitive experience, what did the experience make you think, how did how did it change your thinking about. तो उसके बाद इंटरप्रिटेशन की जो आपने देखा उसके बाद जो आपके रिफ्लेक्शन था, अब उसके बाद इंटरप्रिटेशन आ जाती है, उसको आपने किस तरह फिजिकली परफॉर्म करना है, वर्कआउट इसको आप किस तरह स्ट्रेटजीज बनाएंगे ताकि वो अच्छे तरीके के साथ परफॉर्म हो, कौन सी स्ट्रेटजीज आप बनाएंगे ताकि उसकी वजह से उसमें इम्प्रूवमेंट आए, वो कौन सी चीज़ें होगी जिसकी वजह से आप उस चीज़ को और भी अच्छा बना सकते हैं, उस चीज़ से आप मिस्टेक्स वगैरह, उस चीज़ से गलतियों वगैरह को आप निगलेक्ट कर सकते हैं, वो फिर हमारे पास आ जाता है इंटरप्रेटिव में। और एंड में फिर हमारे पास क्या आता है, एंड में आता है डिसीजनल। ये तमाम चीज़ें करने के बाद फिर आप क्या करते हैं, आ जाते हैं डिसीजन लेने के लिए, लेते, लेने के लिए। Can you translate your experience into a new way of thinking, कि जो आपका एक्सपीरियंस था, जो आपने वहाँ पे इंटरवेंशन किए, क्या आप उसको एक न्यू एक्सपीरियंस, एक न्यू थिंकिंग के फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकते हैं। What will you do different next time, next time वो चीज़ जो आपने देख ली पहले, अब नेक्स्ट टाइम आप उसको एक अच्छे तरीके के साथ न्यू वे के साथ परफॉर्म करेंगे, किस तरह करेंगे, वो कौन कौन सी चीज़ें जिसको निगलेक्ट करके आपने एक डिसीजन लिया कि ये चीज़ें मैंने परफॉर्म करनी है, इन चीज़ों को मैंने परफॉर्म नहीं करना, ये चीज़ें मैंने नहीं दोहरानी, ये गलतियां मैंने निगलेक्ट करनी है, फिर वो आ जाते हैं हमारे पास डिसीजनल थिंकिंग में। How will these experience affect your personal choices, career path और use of new skills और इंफॉर्मेशन। लेकिन वो डिसीजन कुछ इस, इस तरह के नहीं होंगे, वो डिसीजन आपके प्रेजेंट फ्यूचर को किस तरह, आपके पर्सनल चॉइसेस, आपके करियर को, आपकी न्यू स्किल्स, इंफॉर्मेशन को किस तरह इफेक्ट करेगी, ये तमाम चीज़ें देखकर आपने कोई डिसीजन लेना होगा। What opinion have you form and why, आपके क्या ओपिनियन है, और अगर ओपिनियन आप एक्सप्लेन करते हो तो उसके बिहाइंड रीजन भी होना चाहिए। सही है। अक्सर हमारे पास इस तरह की कंडीशन होती है कि कोई ब्लड टेस्ट वगैरह हमारे पास आ जाते हैं या कोई इन्वेस्टिगेशन आती है, तो फिर हम कहते हैं कि इस पे इस डॉक्टर का, इस फिजिशियन का, इस स्पेशलिस्ट का ओपिनियन लेकर आओ। ओपिनियन क्या होता है कि वो उस पे ऊपर डिसीजन लेते हैं कि हाँ इस चीज़ में ये प्रॉब्लम है, लेकिन इस या इस चीज़ में ये प्रॉब्लम नहीं है, कि इसके बिहाइंड फिर वो रीज़न भी एक्सप्लेन करता है कि अगर प्रॉब्लम है तो उसका रीज़न ये है। तो आपका डिसीजन जब आप लेते हैं तो उसके बिहाइंड फिर रीज़न भी होना चाहिए कि ये डिसीजन मैंने लिया तो इसकी वजह ये थी।
इसके बाद हमारे पास features of reflective writing. Reflective writing की कुछ प्रॉपर्टीज वगैरह क्या क्या होनी चाहिए। Deliberate and purposeful commit self to identify learning. आपकी जो रिफ्लेक्टिव राइटिंग है वो क्या है, पर्पसफुल होना चाहिए, उसमें आप फुली खुद को इन्वॉल्व करेंगे। क्यों? क्योंकि रिफ्लेक्टिव राइटिंग से आपकी लर्निंग होती है। आप एक चीज़ सिचुएशन को आपने देख लिया, उसमें जो चीज़ हुई उसको आपने रिफ्लेक्टेशन के फॉर्म में लिख ली, तो फिर आप तब रिफ्लेक्टिव राइटिंग लिखेंगे जब आप किसी कंडीशन, किसी प्रोसीजर को अच्छे तरीके के साथ समझ सकेंगे, और समझेंगे आप तब जब आप उसको अच्छे तरीके के साथ ऑब्जर्व कर ले, क्योंकि हमारे पास रिफ्लेक्शन जो है इससे आपकी बहुत अच्छी लर्निंग होती है। तो लर्निंग तब होगी जब आप किसी प्रोसीजर को, किसी सिचुएशन को सही तरीके के साथ अंडरस्टैंड करेंगे, उसको सही तरीके के साथ ऑब्जर्व करेंगे। Second, writing can help us to order our thoughts. Reflective writing में हम क्या लिखते हैं, जिस तरह मैंने एक्सप्लेन किया कि जो चीज़ आपने देख ली, जो सिचुएशन आपने ऑब्जर्व किया, उसमें जो जो चीज़ हुई उसको आप अच्छे तरीके के साथ ऑर्डर फॉर्म में उसके लिखते हैं, उसको लिख लेते हैं। जो आपके थॉट्स, आपकी फीलिंग्स होती है उसको आप एक सीक्वेंस फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये भी हमारे पास एक फीचर है रिफ्लेक्टिव राइटिंग का। Impose some order in the content, priorities and identify what is important, force to acknowledge issue that may be ignored, put hierarchical order to issue. इसमें क्या करते हैं, इसमें आप जितने भी इश्यूज होते हैं उसको एक हायरार्की, एक प्रायोरिटी फॉर्म में लिख लेते हैं कि कौन सा इशू जो है वो ज़्यादा संगीन है, उसको मैंने सीरियस लेना है, कौन सा इशू हमारे पास लाइट है। तो ये तमाम चीज़ें आप किस चीज़ में करते हैं, रिफ्लेक्टिव राइटिंग में करते हैं। थर्ड क्या है, the purpose of creating a permanent record. Reflective writing क्या है कि एक सिचुएशन हुआ, एक प्रोसीजर आपने देख लिया, उसकी आप जब रिफ्लेक्टिव राइटिंग लिख लेते हैं तो वो एक क्या हो जाती है, वो उसका परमानेंट रिकॉर्ड बन जाता है उस सिचुएशन का। क्यों? क्योंकि वो उस वहाँ जो बातें हुई वो तो आप भूल सकते हैं, उसका आपके पास अगर कोई रिकॉर्ड नहीं है तो रिफ्लेक्टिव राइटिंग उसका एक प्रूफ रिकॉर्ड है। क्यों? क्योंकि ये वहाँ पे जो भी चीज़ हुई, जो चीज़ आपने ऑब्जर्व की, वो उसका फुल पिक ये आपको प्रोवाइड करता है। और इसमें आप किसी भी इवेंट को ना तो इग्नोर कर सकते हैं ना उसको आप भुला सकते हैं। फोर्थ क्या है, creativity through writing may lead to creative thinking where actions are not only justified and defended but development of new understanding and perspective are achieved or understanding of past past situation are seen by different dimension. इसमें क्रिएटिविटी आती है थ्रू राइटिंग। क्यों? जब आप सिचुएशन को देखते हो तो उसमें जितनी भी चीज़ें जो आपके नॉलेज के मुताबिक, स्किल्स के मुताबिक सही नहीं हो रही, उसमें आप इंटरवेंशन करते हैं, उसमें आप क्रिएटिविटी करते हैं, उसमें आप डिफरेंट टाइप ऑफ डिसीजन लेते हैं, पास्ट सिचुएशन के डिफरेंट टाइप ऑफ डायमेंशन एक पास्ट सिचुएशन जो गुजरा उसको आप डिफरेंट डायमेंशन से देखते हैं, डिफरेंट आइडियाज, डिफरेंट एंगल से आप देखते हैं। लिहाजा रिफ्लेक्टिव राइटिंग के थ्रू फिर आप में क्रिएटिविटी आती है, आप में लर्निंग होती है उससे। Using writing to develop logical skill, logical reasoning and logical skill. इसमें क्या होता है कि आप लॉजिकल स्किल्स और लॉजिकल रीजनिंग करते हैं। किस तरह? लॉजिकल वो चीज़ होती है जिसके बिहाइंड एक स्पेसिफिक रीजन होता है। तो हमारे पास रिफ्लेक्टिव राइटिंग में अगर हम कोई डिसीजन लेते हैं या उसमें हम कोई इंटरवेंशन करते हैं या कोई रीजनिंग वगैरह करते हैं तो उसके बिहाइंड कोई स्पेसिफिक रीजन भी होता है, उसके बिहाइंड कोई स्पेसिफिक लॉजिक भी होता है। इस तरह ऐसे वैसे जो है आप खुद से उसमें कोई चीज़ नहीं लिख सकते। लिहाजा रिफ्लेक्टिव राइटिंग में जो भी चीज़ लिखी होगी वो क्या होगी, वो लॉजिकल रीजनिंग और लॉजिकल स्किल्स के बिहाफ पे होती है। Using writing to develop critical thinking क्या होता है? क्रिटिकल थिंकिंग क्या है कि जब आप किसी चीज़ को क्रिटिकली समझते हैं, क्रिटिकली क्या है, उसको अच्छे तरीके के साथ समझना, एक एक चीज़ को बारीकी के साथ देखना, उसके बिहाफ आप देख नॉलेज या उस पर सर्चिंग वगैरह करना, उसको अच्छे तरीके के साथ समझना, ये आ जाते हैं क्रिटिकल थिंकिंग। और रिफ्लेक्टिव राइटिंग में क्रिटिकल थिंकिंग इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को अच्छे तरीके के साथ समझेंगे नहीं तो तब तक आप उस पर रिफ्लेक्शन नहीं लिख सकते। अब यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है कि इसके बारे में आप जो है रिफ्लेक्टिव राइटिंग किस तरह लिखेंगे कि describe a time in your career where you fail at something. आप कोई टाइम जो है अपने करियर का जहाँ पे आप क्या हुए, फेल हुए हैं, तो वो अपने उसको याद रख ले, उसको डिस्क्राइब करे कि वहाँ आपके साथ क्या हुआ था, आप फेल हुए थे तो क्यों हुए थे, वहाँ आपकी क्या फीलिंग थी, how has that event change you as a person, उस इवेंट की वजह से आप में क्या क्या चेंजेस आई, उसने आप में उस चीज़ की वजह से आप में क्या क्या मॉडिफिकेशन आई, आया आपने लर्निंग की, थिंकिंग, रीजनिंग, आपने नॉलेज वगैरह हासिल किया, स्किल्स आपके इम्प्रूवमेंट हुए या नहीं हुए, how will you do differently next time. और एक दफ़ा अगर आप फेल हुए तो नेक्स्ट टाइम आपने क्या किया, उसको आप किस तरीके के साथ सरंजाम देंगे, उसको आप किस तरीके के साथ परफॉर्म करेंगे, तो इसके बारे में क्या करेंगे, ये एक ये भी एक एग्जाम्पल क्लास एक्टिविटीज़ है कि आप क्या करेंगे कि आप रिफ्लेक्टिव राइटिंग इस तरह लिखेंगे। अब हमारे पास एक छोटा सा पोर्शन इस यूनिट का है कि क्रिटिकल थिंकिंग। तो क्रिटिकल थिंकिंग तो मैंने वैसे भी आपको बता दिया कि Critical thinking is the analysis of fact to form a judgment कि कोई भी चीज़ कोई भी चीज़ की जब आप एनालिसिस करते हैं, बारीकी के साथ उसको जानते हैं, सही है, उसके बारे में जजमेंट करते हैं कि क्रिटिकल थिंकिंग हमारे पास कोई सिचुएशन हुआ, उसमें कितने लोग इन्वॉल्व थे, उसमें क्या हुआ, किस किस टाइम में क्या क्या चीज़ हो रही थी, तो एक एक चीज़ को अच्छे तरीके के साथ समझना, ये हमारे पास आ जाता है क्रिटिकल थिंकिंग। इसमें रैशनल एंड अनबायस एनालिसिस होती है। रैशनल क्या है कि किसी भी चीज़ को जब आप परफॉर्म करते हैं तो उसके बिहाइंड एक स्पेसिफिक रीज़न होगा, तो ये। और दूसरा अनबायस एनालिसिस, एनालिसिस ये है कि अनबायस एनालिसिस इसे कहते हैं कि एक चीज़ के बिहाइंड जो रीज़न है वो किसी और चीज़ के रीज़न के साथ मिक्सअप ना हो, दो चीज़ों के दरमियान कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, हर चीज़ क्लियरली आप थिंकिंग करेंगे। स्केप्टिसिज्म हमारे पास शकूक व शुबाब से शुबहात से पाक जो हमारे पास चीज़ें होती है। इसके बाद करेक्टरिस्टिक्स इसकी क्या होगी, ये सेल्फ डायरेक्टेड होगा, self monitored, self discipline and self corrective. मतलब क्या है सेल्फ डायरेक्टेड की आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग होगी वो तब आप करेंगे जब आप किसी चीज़ के बारे में अच्छे तरीके के साथ समझें, आप उसको अच्छे तरीके के साथ कंट्रोल करें, उसमें जितनी भी चीज़ें वो आपके आपके कंट्रोल में हो, वहाँ पे जो भी चीज़ें उसको आप एक ख़ास स्पेसिफिक सीक्वेंस के साथ परफॉर्म कर सके। जो इमोशंस, जो बिहेवियर, जो थिंकिंग, रीजनिंग, वो आपके अपने क्या होगा, एक डिसिप्लिन फॉर्म में हो, एक सीक्वेंस फॉर्म में हो, तरतीब फॉर्म में हो। उसके बाद है सेल्फ करेक्टिव। सेल्फ करेक्टिव क्या है कि वह क्रिटिकल थिंकिंग में आप जो भी चीज़ के बारे में सोचते हैं, जो भी चीज़ उसमें इन्वॉल्व है तो वो सेल्फ करेक्टिव होने चाहिए, उसको आप उसमें चेंजेस लेकर आ आ सकें, इस तरह चीज़ होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि एक चीज़ के बारे में आपने बयान किया लेकिन उसके बिहाइंड आपके पास कोई नॉलेज नहीं है, उसके बिहाइंड आपके पास कोई रीज़न रीज़न वगैरह नहीं है, तो ये फिर आप क्रिटिकल थिंकिंग नहीं करते। क्रिटिकल थिंकिंग आपकी तब होगी जब एक चीज़ आपके आपके कंट्रोल में होगी, आप उसको अच्छे तरीके के साथ टाइम बाय टाइम मॉनिटर कर सकेंगे, उसको आप अच्छे सीक्वेंस के साथ अरेंज कर सकेंगे और उसमें आप टाइम बाय टाइम करेक्शन कर सकेंगे। और ये हमारे पास लास्ट में फाइव स्किल्स आ जाते हैं क्रिटिकल थिंकिंग के के पहला हमारे पास है एनालिसिस। एनालिसिस क्या है कि एक चीज़ की डिटेल एग्जामिनेशन, बारीकी के साथ किसी चीज़ को अच्छे तरीके के साथ समझना। दूसरा आपके पास कम्युनिकेशन, सेंडिंग और रिसीविंग इंफॉर्मेशन, कम्युनिकेशन भी होनी चाहिए। क्यों? जब आप एक चीज़ को किसी और के साथ कम्युनिकेट करें, एक चीज़ के लिए जो कम्युनिकेशन आपको दरकार है उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन आपको चाहिए उसकी अगर आपको समझ आएगी तब आप किसी चीज़ को क्रिटिकली थिंक कर सकेंगे, क्रिटिकली परफॉर्म कर सकेंगे। इसके बाद क्रिएटिविटी होनी चाहिए, use of imagination, original idea.
create something. आपके पास बैकग्राउंड नॉलेज होगी, आप क्रिएटिव होंगे, सही है कि उस चीज़ में आप किस तरह इंटरवेंशन लेकर आ सकते हैं, उसमें आप किस तरह इन्वेंशन लेकर आ सकते हैं, उसमें आप किस तरह ओरिजिनल आइडिया, क्या क्या इमेजिनेशन आप कर सकेंगे, ये आप में होना चाहिए। इसके बाद ओपन माइंडनेस। ओपन माइंडनेस किसे कहते हैं कि एक चीज़ को डिफरेंट एंगल के साथ देखना, न्यू आइडियाज़ को वेलकम करना, न्यू आइडियाज़ को इन्वॉल्व करना। जब आप ये चीज़ करेंगे तब आप किसी चीज़ को क्रिटिकली थिंक कर सकेंगे, क्रिटिकली किसी चीज़ को आप परफॉर्म कर सकेंगे। ऐसा नहीं कि आप एक चीज़ के साथ चिपटे हुए तो तब ऐसा नहीं होगा। आपने हर एक चीज़ को अलग अलग एंगल, अलग अलग जाविये के साथ स्टडी करना है, उसको अंडरस्टैंड करना है। और उसके बाद problem solving, finding solution and alternative. कोई भी प्रॉब्लम आपके पास आती है उसको आपने अच्छे तरीके के साथ स्टडी करके उसके लिए सोल्यूशन निकालना, उसके लिए कोई अल्टरनेटिव प्रोसीजर, कोई अल्टरनेटिव आपने उसके लिए क्या सोल्यूशन निकालना होता है। तो ये हमारे पास क्या है, स्किल्स है क्रिटिकल थिंकिंग के। तो ये फर्स्ट यूनिट था टी, टी, टीचिंग लर्निंग प्रिंसिपल का। इसमें आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन हो थ्रू कमेंट आप हमसे पूछ सकते हैं। इसके ये सब्जेक्ट थोड़ा जो है कुछ अलग टाइप का है, ये स्टार्ट में बंदे को समझ नहीं आती, लेकिन इंतहाई सिंपल है। थ्रू प्रैक्टिस आप इसको अच्छे तरीके के साथ इंशाल्लाह अंडरस्टैंड कर सकेंगे और इससे एज सच मुश्किल एमसीक्यूज नहीं आते। यही चीज़ें आती हैं कि गिब्स साइकिल क्या है, इसमें कौन कौन से वो इन्वॉल्व होते हैं। तो यही इस तरीके से आपके पास इससे एमसीक्यूज आएंगे। Okay, thank you.